खबर रिवाजिले से आरी है जहाचुनावी वर्स आते ही करमचारियों से लेकर आम जनकी मागों का सिलसिलाद जारी है एक तरफ करमचारी हरताल पर है तो दूसरी जगे समास सेवी संगठन घेराव धर्ना प्रदर्शन कर रहे है ताजा मामला कलेक्ट्रेट पहुचे हुजूर् तैसील के मनकहरी के ग्रामीडों का है जहां कलेक्ट्रेट कार्याले पहुँचकर लोगों ने ग्यापन सौप कर इस्थाई पट्टे की मांग की है ग्रामीडों ने बताया कि विगत 100 वर्सों से वे मनकहरी में निवास रत हैं लेकिन उन्हें आज तक इस थाई पट्टा नहीं मिल पाया है ग्रामीडों ने बताया कि वे प्राइवेट जमीन पर रह रहे हैं लेकिन ना तो उन्हें कहीं पट्टा दिया गया, ना सास की जमीन, और अब उन्हें पुराने भूमिस्वामी बेदखल कर रहे हैं, जिससे वह चाते हैं कि जो जहां रह रहे हैं, उन्हें इस्थाई पट्टा दिया जाए, आईए आपको सुनाते हैं, कलेक्टरेट पहुंच हम सभी आदिवासी भाई ग्राम मनकहरी तहसील हुजूर से आये हैं हम सब पिछले सव वर्सों से एक ही स्थान पे रह रहे हैं और वो प्राइबेट पट्टे की जमीन थी लेकिन हम लोग सव वर्सों से वहाँ पे रहते आ रहे हैं आज तक हम लोग को ना तो पट्टा मिला और ना ही हम लोग को वहाँ से जो मने भूमी स्वामी है वो हम लोग को वहाँ से बाहर करना चाहते हैं हम सभी आदिवासी वर्सों के लोग हैं वो जमीन एक इंद्जीत सिंग पटेल हैं उनकी है और एक दिन प्रकास नराण मिसरा हैं उनकी है उनके द्वारा हम लोगों को गाउं से बाहर निकालने की कोशिस बार-बार की जा रही है इसके संबन्द में ये लोग बार-बार यहां पे मने क्लेटरेट में आके ज्यापन देते हैं कि इन लोगों को गाउं से बाहर निकाला जाए तो हम सभी लोगों की माग यह है कि आखिर हम लोग जब सव वरसों सो वहां पे रहे रहे हैं तो हम लोग कहां जाएं करें अगर हम लोग को गवह से बाहर स्थस्था करें हम लोग के रहने के विएस्ता करें हम लोग की दिया हो और लगबख साड़े चार सो लोग वहां पर रहते हैं जी अभी मुलाकात हुई यह तो मुलाकात नहीं हुई है डिप्टिक लेक्टर साहब बैठे हुए थे और अपने साथ तसीलदार मोदे बैठे हुए थे उन लोगे से मुलाकात हुई है उन्होंने जी में ना मुकेश मि झुब खुब ऑने समय sólo हुए till घुना के गनलग वहां जी मुलाकात हुई हुए गर शाहां चार भ踏ंदव और म।ना कि हैं तेन